Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ प्रियंका। दोस्तों, आज मैं आपके साथ ये मेकअप लुक शेयर करने वाली हूँ जो कि है न्यूड मेकअप लुक एंड इसके साथ मैंने वेयर किया है रेड ढाकाई जामदानी साड़ी। एंड दोस्तों, ये मैंने मेकअप लुक किया है लक्ष्मी पूजा के लिए। दोस्तों, जो लोग बंगाली मेरा फ्रेंड है उन लोगों को पता ही होगा कि कल लक्ष्मी पूजा है। एंड लक्ष्मी पूजा के दिन सभी रेड साड़ी पहनते हैं, नया साड़ी पहनते हैं। एंड उसके साथ आप ये न्यूड मेकअप लुक कैरी कर सकते हैं, न्यूड मेकअप कर सकते हैं शाम के समय में जब आप पूजा करने बैठेंगे। एंड uh, मैं भी लक्ष्मी पूजा करती हूँ दोस्तों, तो मैं भी इस तरीके से रेडी होती हूँ। सो uh, मैंने यहाँ पे बहुत ही क्विकली ये मेकअप लुक क्रिएट किया है। तो फिर चलिए दोस्तों देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे डाबर गुलाबरी का गुलाब जल यूज़ कर रही हूँ एज अ टोनर एंड ये बहुत ही अच्छा टोनर का काम करेगा। एंड उसके बाद मैं एक मॉइस्चराइज़र क्रीम अप्लाई कर रही हूँ जो कि है निविया की। एंड ये क्रीम्स मेरी सबसे आ, मतलब फेवरेट क्रीम है दोस्तों। एंड मेरी स्किन थोड़ी सी ड्राई हो जाती है तो इसीलिए मैं यही क्रीम यूज़ करती हूँ। कभी कभार ड्राई हो जाती है मेरी स्किन, तो ये जो ब्लू कलर का जो कंटेनर में आता है वो क्रीम है। ये मेरी स्किन को बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज रखते हैं। एंड उसके बाद मैं एक एलोवेरा जेल से एज अ प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ मेरी स्किन पे। आ, मुझे और कोई प्राइमर की ज़रूरत नहीं पड़ती है उतनी ज़्यादा। एंड मैं एक लिप बाम अप्लाई कर रही हूँ मेबेलिन की, इससे मेरी लिप्स जो है वो मॉइस्चराइज रहेंगे। एंड इसके बाद मैं फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ एंड uh, मैं इसे अच्छी तरीके से एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी अपनी स्किन पे। एंड uh, बहुत ही बहुत ही लाइट मैंने इसे uh, लगाया है क्योंकि मुझे उतना ज़्यादा फाउंडेशन पसंद नहीं है, तो मैंने बहुत ही लाइट बेस अप्लाई किया है। एंड ये जो मेबेलिन की फिट मी फाउंडेशन है ये मेरी सबसे फेवरेट फाउंडेशन है दोस्तों, तो इसीलिए मैं इसे ही अप्लाई करती हूँ। एंड हो सकता है तो मैं बीबी क्रीम भी अप्लाई कर लेती हूँ कभी-कभी, क्योंकि घर में पूजा वूजा में मुझे मैं बीबी क्रीम ही ज़्यादा अप्लाई करती हूँ, सीसी क्रीम अप्लाई करती हूँ। सो यहाँ पे मैं सेम फाउंडेशन को एज अ कंसीलर में अप्लाई कर रही हूँ। एंड इससे क्या होगा, मेरी जो आईज़ की डार्क सर्कल है वो अच्छी तरीके से रिमूव हो जाएंगे एंड कैंसिल आउट हो जाएंगे। एंड आप देख सकते हैं। इसके बाद मैं एक पाउडर, सो मैं इसे पाउडर से थोड़ा सा सेट कर रही हूँ ताकि कोई क्रीज ना पड़े। एंड सो, इसके बाद मैं थोड़ा थोड़ा करके जो पाउडर ब्रश में बचा था मैं उसे अपनी फाउंडेशन को सेट कर रही हूँ ताकि मेरी फाउंडेशन पे भी कोई क्रीज़ ना आए। एंड उसके बाद मैं थोड़ा सा कॉन्टोरिंग कर लूँगी अपनी फेस को अच्छी तरीके से। एंड आप चाहते हो तो आप कॉन्टोरिंग को स्किप भी कर सकते हैं। एंड uh, मैंने बहुत लाइट वेट कॉन्टोर किया हुआ है। एंड उसके बाद मैं इसे अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लूँगी। मैं फोरहेड में जॉ लाइन पे एंड मैं चीक्स पे अच्छी तरीके से मैं कॉन्टोर कर रही हूँ। एंड uh, उसके बाद अच्छी तरीके से इसे ब्लेंड करना है। दोस्तों दोस्तों सारी चीज़ों को आप अच्छी तरीके से ब्लेंड किया कीजिए। एंड उसके बाद मैं ब्लश अप्लाई कर लूँगी स्विस ब्यूटी की आई शेडो पैलेट में से। ये तीनों न्यूड कलर में ब्लश अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि ये एक न्यूड मेकअप है तो मैं न्यूड ब्लश ऑन ही मैं अप्लाई करूँगी। एंड इसके बाद ये बहुत ही अच्छा एक पिगमेंटेड आई शेडो पैलेट है। एंड आप देख सकते हैं मेरे चीक्स पे कितना अच्छा एक कलर इसने दिया है, न्यूड कलर। एंड थोड़ा सा ब्लश ज़्यादा हो गया है एंड बहुत ही पिगमेंटेड पैलेट है, तो इसी वजह से मैं थोड़ा सा लूज़ पाउडर को लेके ब्लश के ऊपर लगा रही हूँ। एंड इस ये एक बहुत ही अच्छा हैक है, टेक्निक है जो कि मैं हमेशा ट्राई करती हूँ। एंड इससे क्या होता है, मेरी ब्लश जो है वो लाइट हो जाता है, मेरी स्किन का कलर हो जाता है। एंड uh, मैं इस एक ब्रश की मदद से पाउडर को डस्ट अप कर रही हूँ ब्लश के ऊपर से। आप देख सकते हैं एकदम नेचुरल चीक्स लग रहा है मेरी ब्लश लगाने के बाद, एकदम ओवर कलर नहीं लग रहा है। एंड इसके बाद मैं नोज़ को कॉन्टूर कर रही हूँ। मैं नोज़ कॉन्टूरिंग करना भूल गई थी, तो इसके बाद मैं नोज़ को अच्छे तरीके से मैं कॉन्टूर कर लूँगी। एंड उसके बाद मैं आईब्रो को फिलअप करके फिर वापस आती हूँ। मैंने आईब्रो को फिलअप कर लिया है। थोड़ा सा मैं ब्लैक आई शेडो आज थोड़ा सा मैंने ट्राई किया है आईब्रो को फिलअप करने के लिए। एंड उसके साथ मैंने ब्राउन भी एंड ब्लैक भी थोड़ा सा दोनों को ही मैंने मिक्स किया है। एंड इसके बाद मैं हिलारी डोडा की आई शेडो पैलेट में से दोनों जो न्यूड कलर आप देख रहे हैं, एकदम ही लाइट न्यूड कलर है ये। सो मैं इसे अप्लाई कर लूँगी। एंड uh, मैंने सेटिंग स्प्रे से अपने फेस को सेट कर लिया था ताकि जो भी पाउडरीनेस है वो ख़त्म हो जाए। एंड मैं आई शेडो को अच्छी तरीके से अपनी आईज़ पे अप्लाई कर रही हूँ। मैं पूरी आईज़ पे इसे अप्लाई कर लूँगी ताकि एक बहुत ही अच्छा न्यूट्रल लुक मुझे मिले। एंड बहुत ही अच्छा आई शेडो है, जैसा कि मैं कलर चाहती थी। मैं एकदम डार्क आईज़ नहीं करना चाहती थी, डार्क आई शेडो मैं एकदम लाइट आई शेडो करना चाहती थी। एंड उसके बाद मैं थोड़ा सा स्विस ब्यूटी की क्रीम कलर मैं थोड़ा सा ले रही हूँ स्विस ब्यूटी पैलेट में से, एक क्रीम कलर में लेके थोड़ा सा आई बॉल पे अप्लाई कर रही हूँ। एंड उसके बाद मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर रही हूँ अपनी आईज़ को इनर कॉर्नर में एंड ब्राउ बोन पे। एंड उसके बाद मैं एक काजल पेंसिल से अपनी लोअर लैश में लगा रही हूँ। एंड उसके बाद मैं एक ब्रश की मदद से उसे मैं ब्लेंड कर लूँगी अच्छी तरीके से। एंड आ, मैं ब्रश की मदद से इसे मैं ब्लेंड कर रही हूँ अच्छी तरीके से, आप देख सकते हैं। एंड थोड़ा थोड़ा करके ही मैं काजल को ब्लेंड कर लूँगी। एंड उसके बाद जो मैं न्यूड कलर की आई शेडो लगाई थी मैं उसे काजल की नीचे नीचे थोड़ा सा मैं अप्लाई कर रही हूँ। एंड डार्क uh, जो न्यूड कलर है उस पैलेट में जो था उस कलर से मैं थोड़ा सा आउटर भी में फोकस करते हुए मैं थोड़ा सा आउटर भी पे इनर uh, मैं थोड़ा सा uh, लगा रही हूँ ताकि थोड़ा सा आइज़ जो है वो थोड़ा सा शार्प लगे। एंड आप लुक देख सकते हैं। एंड उसके बाद मैं ए की जो वाटरप्रूफ आईलाइनर पेंसिल है मैं उससे थोड़ा सा ब्रश में ली हूँ एंड मैं उससे आईलाइनर स्मच कर रही हूँ। मुझे स्मजी लाइनर बहुत ज़्यादा पसंद है एंड मैंने काजल को भी अच्छे तरीके से स्मच कर लिया है। एंड उसके बाद मैं एक लिक्विड लाइनर से मैं थोड़ा सा पतला लाइन में ड्रॉ कर रही हूँ, एकदम लैश लाइन की क्लोज क्लोज में ड्रॉ कर रही हूँ ताकि एक बहुत ही अच्छा लुक मुझे मिले। एंड आ, मैं थोड़ा सा इनर कॉर्नर पे थोड़ा सा मैं विंग क्रिएट कर रही हूँ। इससे क्या होता है मेरी आईज़ जो है वो बड़े बड़े लगते हैं। एंड इससे पहले मैंने हाइलाइटर को अप्लाई कर लिया था ताकि आईलाइनर अप्लाई करने के समय में कोई प्रॉब्लम ना हो। एंड उसके बाद मैं काजल को इन आ, अपनी वाटर लाइन पे अप्लाई कर ली हूँ। एंड उसके बाद मैं आई लैशेज़ को अप्लाई कर ली हूँ। एंड मैं थोड़ा सा मस्कारा से अपनी आई मेकअप को मैं फिनिश कर लूँगी। एंड उसके बाद आ, मैं एक हाइलाइटर को आ, ले रही हूँ एंड मैं उसे अपनी चीक्स पे अप्लाई कर रही हूँ हाइलाइटर को। एंड जहाँ जहाँ भी मुझे हाइलाइटर की ज़रूरत है मैं वहाँ वहाँ हाइलाइटिंग कर लूँगी अपनी फेस को। मैं नोज़ पे हाइलाइटिंग कर लूँगी, मैं चीक्स पे कर लूँगी अच्छी तरीके से। एंड आप मेरी आइज़ को देख सकते हैं कितना प्यारा लुक आया है आइज़ पे। सो, आप चाहते हो तो आप सिर्फ और सिर्फ मस्कारा भी लगा सकते हैं, फॉल्स आईलैशेस अगर आपको नहीं लगाना है तो। एंड उसके बाद मैं एक न्यूड कलर की लिपस्टिक ली हूँ जो कि है कलर बार की वेलवेट मैट रेंज में से। एंड इस लिपस्टिक को मैं अच्छे तरीके से लगा लूँगी क्योंकि मुझे न्यूड लिपस्टिक ही चाहिए था। एंड इसके बाद मैंने बिंदी पहन ली है रेड कलर की एंड रेड कलर की साड़ी मैंने पहनी है and with golden jewellery. So इसके बाद ये मेरा फाइनल लुक है गाइस, आप देख सकते हैं। एंड मुझे थोड़ा सा न्यूड कलर का मेकअप करना था तो इसी वजह से मैंने न्यूड कलर का ही मेकअप चूज़ किया है। मैंने यहाँ पे कोई भी रेड लिपस्टिक कुछ भी अप्लाई नहीं किया। एंड आप, आप, आप मेरी मेकअप को पास से देख सकते हैं कि कितना अच्छा मेकअप होके आया है ये। एंड आई मेकअप आप देख सकते हैं पास से। सो या।
सो गाइज़, आपने देखा कि मैंने किस तरीके से इसे क्रिएट किया। तो ये बहुत ही आसान से आप लोग कर सकते हैं, बहुत ही इजी है ये मेकअप लुक। एंड आप चाहते हो तो आप रेड लिपस्टिक भी लगा सकते हैं। एंड मैंने यहाँ पे न्यूड लगाया है। सो आई होप कि मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई हो। पसंद आई है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। एंड मेरी वीडियो को सब्सक्राइब किया किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास इजीली पहुंच सके। एंड आप सभी को हैप्पी लक्ष्मी पूजा। सो मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। So bye.